Hello traders and welcome to the studio. कल जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था किसी रीज़न की वजह से, रीज़न इन द सेंस कि कल किसी काम की वजह से हमें बाहर जाना था, सो कल एडिटिंग का या अपलोडिंग का टाइम नहीं मिल पाया था, इस वजह से कल का जो ट्रेड था वो हम पब्लिश नहीं कर पाए थे। कल जल्दी जल्दी में एक वीडियो हमने बना करके अपलोड किया था, तीन या साढ़े तीन मिनट का वीडियो वो शायद था, जो कि था आज जो भी स्टॉक्स में ट्रेड करने थे उसका एक छोटा सा वीडियो हमने अपलोड कर दिया था। कल के ट्रेड में हमें जो प्रॉफिट हुआ था ग्यारह या साढ़े ग्यारह हज़ार का कुछ का प्रॉफिट था, तो वो हमने कल इन्फॉर्म कर दिया था आप लोगों को। मॉरल ऑफ द स्टोरी कि बिजी होने की वजह से कल का काम बीच में हमें रोकना पड़ गया था एंड आज जब हम मार्केट में आए तो काफ़ी सारी मूवमेंट्स हो चुके थे, सो आज भी एग्जीक्यूशन हमने किया नहीं है। आज की भी ट्रेड बुक अगर आप देखोगे तो पूरी ट्रेड बुक आपको खाली मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर किसी तरह का कोई ट्रेड लगाया ही नहीं हमने। ये ऑर्डर बुक है अपनी, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। पूरी ऑर्डर बुक देखिए बिल्कुल अ, अपनी खाली है एंड ये पोजीशन बुक है, कोई ऑर्डर नहीं लगा, कोई भी प्रॉफिट कोई लॉस नहीं। आज के दिन में कोई भी ट्रेड हमने नहीं किया। कल पांच स्टॉक्स हमने दिए थे, सभी स्टॉक्स ने अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। और सिंपल सा रूल होता है, जिन स्टॉक्स में हमें बाइंग करनी होती है उसमें हम फिर सेलिंग नहीं करते, या जिन स्टॉक्स में हमें सेलिंग करनी होती है उसमें बाइंग नहीं करते। अगर हम आपसे ये बोलेंगे कि पर्टिकुलर किसी स्टॉक के अंदर अगर ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी तो चांसेस रहेंगे कि वो स्टॉक आपका नीचे गिर जाए और उसमें रेड कैंडल बने, बट अगर ऐसा होता है तो हम ऐसे स्टॉक में ट्रेड करते नहीं हैं। अगर हमें सेलिंग के कंफर्मेशंस मिल रहे हैं ऐसे स्टॉक में जिसको कि हमें बाई करना था, या कल जिस स्टॉक के अंदर एक्सपेक्टेशन थी कि ग्रीन कैंडल बननी है और आज अगर वो हमें स-, अ, शॉर्ट सेल के कंफर्मेशंस दे रहा है तो फिर हम वो ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते हैं।
पाँच सिंपल तीन
अभी हम लोग जो कल ट्रेड एग्जीक्यूट कर चुके हैं उसके ऊपर एक छोटा सा डिस्कशन कर लेंगे, किस तरह से क्या देखते हुए हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, क्योंकि पीएनबी ने कल बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया था और डेली टाइम फ्रेम पर जो उसके ऊपर, अ, सिस्टम्स बने तो वो सारे हम आपके साथ प्राइस एक्शन से रिलेटेड आज हम आपको करीब चार से पाँच इंपॉर्टेंट रूल्स बताएंगे।
सिंपल सा रूल होता है जिसके अकॉर्डिंग हम लोग प्राइस
हो सकता है ये वीडियो थोड़ा सा लंबा शायद, क्योंकि अभी हम बनाना स्टार्ट करें ये पंद्रह मिनट का बनेगा, या हो सकता है आधे घंटे का बन जाए, मे बी चांस है एक घंटे का, हमें नहीं पता। हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो जाए, क्योंकि टाइम की अपनी एक लिमिटेशन होती है, बहुत सारी चीज़ें हम डिस्कस नहीं कर सकते। क्लास वगैरह में क्या है कि बहुत सारा टाइम अपने पास होता है, तो एक टॉपिक को ही, जैसे उस दिन हमने आपको डिक्रीजिंग लोज और फॉलिंग लोज के पैटर्न्स बताए थे, या फिर एंट्री का पैटर्न एक बताया था जिसमें से दो ग्रीन और थर्ड कैंडल पर रेड होती थी, या फिर इसका अपोजिट था दो रेड कैंडल फर्स्ट कैंडल ग्रीन, तो इसका एक छोटा सा पार्ट हमने अपलोड किया था। अभी उसके आगे करीब तीन या चार स्टेप और होते हैं जब हम लोग स्टॉप लॉस हंटिंग के बाद में ट्रेड करते हैं, क्योंकि वो ट्रैप भी होता है एंड वहाँ पर वॉल्यूम्स के क्या यूजेस होंगे, ये सारी चीज़ें होती हैं। मॉरल ऑफ द स्टोरी की बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको कि टाइम बाउंडेशंस की वजह से या फिर पब्लिक प्लेटफॉर्म पर हम लोग देख रहे हैं, इस बाउंडेशन की वजह से वो सारी चीज़ें हम शेयर नहीं कर सकते। कोशिश ये कीजिएगा कि जो भी चीज़ें हम वीडियोस के थ्रू आपको बता रहे हैं या फिर आज की वीडियो में भी बताएंगे ना, इसको जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर। ये जो होता है वीडियोस के थ्रू जो हम प्रोवाइड करते हैं, ये एक रॉ मटेरियल होता है। ये आपकी ड्यूटी बन रही है कि आप इस मटेरियल को कितना ज़्यादा अपनी प्रैक्टिस से, अपनी पर्सनल प्रैक्टिस से, लाइव मार्केट की प्रैक्टिस से, या फिर ऐसा भी नहीं कि हम इसको बैक टेस्ट से या डेड चार्ट के ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हैं।
लाइव मार्केट की प्रैक्टिस से आप इसको कितना अपने लिए यूज़फुल बना सकते हो, ये आपकी ड्यूटी है। हमसे जितना हो पाएगा उतना ही हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर करने की कोशिश करेंगे, उतना ही अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करेंगे। वीडियो ख़त्म हो जाने के बाद में अब ये आपकी ड्यूटी बनती है कि आप इसे और कितना अच्छा या और कितना बेहतर इसका इस्तेमाल करके। वीडियो ख़त्म हो जाने के बाद में भी ये आपकी ड्यूटी बनती है कि आप इसको और कितना बेहतर, कितना यूज़फुल अपने लिए बना सकते हो। एंड एक लास्ट बात, ये जितनी भी, जितना भी बड़ा वीडियो आपके पास आएगा, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, इसको आप लोगों तक पहुंचाने में। सो, अगर आपको तो अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखते हो, इससे आपको कुछ समझ में आता है एंड वाकई में वीडियो अगर हेल्पफुल लगता है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, बिकॉज आपका एक लाइक या एक कमेंट अगले वीडियो के लिए हमें और ज़्यादा मोटिवेट करता है, जिससे कि और अच्छा एक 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 प्रोडक्टिविटी आप लोगों के साथ हम शेयर कर सकते हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। शुरुआत करते हैं कल के ट्रेड से। कल देखिए पीएनबी में हमने आज से दो दिन पहले जो दो ग्रीन कैंडल आप देख रहे हो, इसके पहले एक स्विंग लगाया था। जस्ट इस स्विंग के ऊपर मार्केट ने हाई वॉल्यूम के साथ फ्राइडे या लास्ट सेशन में, कल से पहले के सेशन में प्राइस ने अप साइड की तरफ क्लोजिंग दी थी। वापस से प्राइस उस रेंज के अंदर आया है एंड वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस के साथ ये ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया था। काफ़ी अच्छे कंफर्मेशंस थे। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम लोग जाएंगे ना तो यहाँ पर और सारी चीज़ें आपको समझ आएंगी, लेकिन यहाँ पर देखिए ये ब्लैक वाली कैंडल, इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई पर यहाँ पर प्राइस ने अपनी क्लोजिंग दी थी अपसाइड की तरफ है ग्रीन कैंडल से, और प्राइस फिर यहाँ पर देखिए वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट कर गया। बट इसके एक दिन पहले यहाँ पर आपको मदर कैंडल दिख रही होगी। अगर अब ये प्राइस स्ट्रांग है तो ये ऊपर की तरफ निकल जाए। वापस से प्राइस आपका उसी रेंज के अंदर आया और लोअर टाइम फ्रेम पर इसने कंफर्मेशन दिए। जैसे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आप देखो, थोड़ा सा और इसको हम बैक कर देंगे तो यहाँ पर देखिए इस एक ग्रीन कैंडल का हमने कुछ हाई मार्क कर रखा है। ये जो ब्लू वाली लाइन आप देख रहे हो एक्चुअली है क्या कि ये आपका बनता है एक पूरा सपोर्ट एरिया। प्राइस में इस दिन ट्वेंटी फोर्थ को प्राइस जो नीचे की तरफ गिरा वहीं से सपोर्ट लेकर के नीचे की तरफ आ गया। और यहाँ पर देखिए इसने एक बनाया जोन, जैसे कि अपनी ग्रीन कैंडल बन गई, प्राइस ने यहाँ पर एक सपोर्ट ले लिया, सपोर्ट टूटा, प्राइस आपका सीधे नीचे की तरफ आ गया। आज सब देखोगे कि प्राइस को एग्जैक्ट यही वाला स्विंग ब्रेक करना था ऊपर की तरफ, बट ब्रेकआउट के बाद में एक फेल ब्रेकआउट हुआ। अभी फेल ब्रेकआउट के ऊपर काफ़ी बड़ा डिस्कशन आपको आगे की तरफ देखने को मिलेगा। अब ये पूरा जोन बन गया हमारा, प्राइस ऊपर की तरफ निकलने की कोशिश कर रहा था बट वापस से रेंज के अंदर री एंटर कर गया। देखिए लो लगा, अगेन देखिए सपोर्ट्स बन गए, तीन बार प्राइस ने सपोर्ट लिया, नीचे की तरफ जैसे ही टूटा है, क्योंकि lower to lower time frame पर जाकर के यहाँ पर हमने एग्जीक्यूशंस किए थे। कुल मिलाकर के आप देखोगे कि ये बन रहा है हमारा एक पूरा सपोर्ट एरिया, एक ये वाला बना और स्ट्रेच कर दोगे कहाँ पर आगे की तरफ तो ये बन जाता है। यहीं पर आप देखोगे ना कि जो पॉइंट ऑफ एक्शंस थे वो हमारे क्लियर हैं, वहीं से तो प्राइस नीचे की तरफ आया। अब यहीं पर आप वॉल्यूम्स को ऐड कर दो तो चीज़ें बहुत एक तरह से ना स्ट्रॉन्ग बन जाते, बन जाती हैं। अब हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ट्रेड बुक में एस्प्रेसो को लॉगिन करते हैं, गूगल एंड एस्प्रेसो।
ओके, सो यहाँ पे पासवर्ड्स, ओह प्री लॉगिन है। चलिए तो ऑर्डर बुक क्या पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक में आप देखिए कल का जो प्रॉफिट हमारा eleven thousand nine hundred ninety eight rupees और एटी पैसे का कुछ का प्रॉफिट है, विच इज़ इनफ। एक ठीक ठाक एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमारा इंटरडे सेशन में। इसको वापस एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। आप देखोगे ना तो आपको पाँच हज़ार या साढ़े पाँच हज़ार क्वान्टिटी बहुत ज़्यादा दिखेंगी, लेकिन है, है भी तो ये करीब seventy nine point seventy five पैसे का स्टॉक है, अस्सी रुपये के आसपास इसका प्राइस चल रहा है। ऑर्डर बुक में देखिए करीब साढ़े पाँच हज़ार क्वान्टिटी देखेंगे आपको। अब ये पाँच हज़ार चार सौ चौवन क्वान्टिटी का क्या हिसाब किताब है, क्योंकि हम हमारा जो पूरा रिस्क है इस वक्त का जो अपना चल रहा है ना, हम थ्री थाउजेंड का रिस्क लेते हैं। तो जो स्टॉप लॉस आया था और स्टॉप लॉस को जब हमने अपने रिस्क से डिवाइड किया तो मेरे पास जो क्वांटिटी है ना पाँच हज़ार चार सौ चौवन, हमने उतनी ही क्वांटिटी लगाई, कुछ कोई कम ज़्यादा हमने नहीं किया। सिंपल फाइव थाउजेंड क्वांटिटी के साथ, five thousand four hundred something quantity के साथ में ये पूरा ट्रेड अपना एग्जीक्यूट कर दिया था। तो बहुत अच्छा एग्जीक्यूशन रहा। और ऐसे आप देखोगे ना तो पीएनबी ने कल एक बहुत बड़ा डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया था। अभी आगे चल करके हम लोग देखेंगे कि क्या देखते हुए हम लोगों ने पीएनबी को ट्रेड किया था। अभी मदर कैंडल में आपको बताई, मदर कैंडल के बाद में प्राइस ने एक फेल्ड ब्रेकआउट देखा है, ब्रेकआउट आपका वापस से नीचे की तरफ आ गया। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो चलिए अभी इसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद फिर हम लोग आज का कॉन्सेप्ट शुरू करेंगे विच इज़ बहुत हेल्पफुल होगा आपके लिए। आज भी देखिए पीएनबी नीचे की तरफ गिरा है और कल क्या हुआ था, कल क्या देखते हुए हमने ट्रेड किया था, सारी ड्राइंग्स हम लोग रिमूव कर देते हैं। आप देखिए कि प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है। ये जो ग्रीन वाली कैंडल आपकी बनी है थर्ड ऑफ अक्टूबर को, हम लोग इसका एक काम करते हैं ना, हाई मार्क कर लेते हैं, क्योंकि ये एक हाई लगा, इस एक जगह पर हाई लगा और हम लोग इसको वीकली टाइम फ्रेम पर देख लेना तो बहुत ऊपर से नीचे की तरफ गिर के आ रहा है। दो ढाई सौ रुपये का प्राइस था इसका एक टाइम पर और अभी ये नीचे की तरफ पड़ा हुआ है, तो अस्सी तिरासी रुपये पर ये चल रहा है। लेटेस्ट जो इसका स्विंग लग रहा था हमारा, हमने इसको आप मार्क कर लो, प्रीवियस वीक का हाई मार्क कर लो, हाई या डेली टाइम फ्रेम पर भी आप चले जाओ तो देखिए आपको एक हाई मिल जाएगा। यहाँ पर क्या हुआ, हमने ये वाला स्विंग मार्क कर लिया। अब ये जो हाई लग रहा है मेरा, इस हाई को ब्रेक किया गया है वॉल्यूम के साथ एक ग्रीन कैंडल के थ्रू। और इससे पहले देखिए कि यहाँ पर आपको एक मदर कैंडल दिख रही है, यानी कि एक स्विंग बना। स्विंग के साथ साथ अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो ये निकल जाए। सिंपल सा लॉजिक लगाइए, अगर कोई एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल आपकी दिख रही है या फिर ऐसी कैंडल की जिसके ब्रेकआउट के बहुत मायने होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उस कैंडल का ब्रेकआउट आपका मान लीजिए डाउन साइड की तरफ हो जाता है। अब अगर हो गया है तो फिर ये नीचे की तरफ चला जाए ना, वापस से प्राइस आपका रेंज के अंदर क्या करने आ रहा है। ऐसा भी हो सकता है कि अगर ये रेंज के अंदर आ रहा है, आ करके फिर से गिर जाए। तो ये यहाँ पर सस्टेन क्यों हो रहा है और इसने रेजिस्टेंस को क्यों ब्रेक किया और वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन क्यों दिए, नीचे गिरना है तो ये गिर जाए। सेम चीज़ आप इसको जस्ट रिवर्स करो, यहाँ पर हुआ एक मदर कैंडल, ऊपर की तरफ जाना तो एक नया हाई इसको लगाना चाहिए ना। वापस से देखिए प्राइस में जब हम लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ कन्फर्मेशन मिलेंगे, जैसे कि ब्लैक वाली कैंडल का हमने हाई मार्क किया था ना, यहाँ पर देखिए ये बना एक स्विंग बना, स्विंग के साथ साथ मार्केट फिर से नीचे। हमने एक कॉन्सेप्ट आपको याद होगा बताया था, डे की फर्स्ट ग्रीन कैंडल का क्या इंपॉर्टेंस होता है। यहाँ पर कुछ नहीं करते हुए आप सिर्फ और सिर्फ अगर हम लोग नाइन फिफ्टीन का लो या फिर अपने फर्स्ट ये जो डे की फर्स्ट कैंडल बन रही है, आप इसका लो ही मार्क कर लो, इतना प्यारा सपोर्ट ही मिलेगा जिसको जवाब नहीं। और अगर आपको ये चेक करना है कि रेजिस्टेंस है तो उसकी एक छोटा सा तरीका हम आपको बताएं कि जिस भी रेजिस्टेंस को आपको कंफर्म करना है तो उसके लेवल्स को मार्क कर लो, बाकी वॉल्यूम वगैरह को छोड़ दो, हम वॉल्यूम को ऑफ कर देते हैं। यहाँ पर हमने इसका लो मार्क कर लिया और आप देखो कि जिसको हम लो कंसीडर कर रहे हैं, क्या मार्केट भी उसको रेजिस्टेंस में कंसीडर कर रही है, जहाँ से हम लोगों को शॉर्ट सेलिंग करनी है। मान लीजिए हम इस जगह से अपनी शॉर्ट सेलिंग को प्लान कर रहे हैं, क्या मार्केट ने पास्ट में इस जगह से कोई बड़ा मूव दिखाया है, ऑर्डर्स लगे हैं या नहीं लगे हैं, यहाँ पर आपको आंसर्स मिल जाएंगे। बहुत छोटा। अब यहाँ पर देखिए ये बनती है हमारी एक ग्रीन कैंडल, 9:15 की कैंडल है। यहाँ पर भी देखिए एक छोटी सी टेक्निक्स की झलक हम आपको दिखाते हैं, जैसे कि ये आपकी फर्स्ट कैंडल हो गई। अब हमें ये देखना है कि इस फर्स्ट कैंडल के ऊपर कौन सी कैंडल है जिसने क्लोजिंग की थी, तो हमको मिल गई ये वाली कैंडल, लेकिन इसके ऊपर तो किसी कैंडल ने क्लोज किया ही नहीं। रूल्स के अकॉर्डिंग ये कैंडल में ही मास्टर कैंडल बनती है, ये वाली कैंडल आप मार्क कर लो इसको। अपने पास एक पॉइंट ऑफ एक्शन निकल आया लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स और हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स के अकॉर्डिंग, समझ गए ना। प्राइस आपका नीचे की तरफ आया है एंड यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, मार्केट को अगर ऊपर जाना है तो ऊपर चला जाए। प्राइस हमारे सपोर्ट पर आकर के किस तरह के price action दिखा रहा है, देखिए ऊपर गया, फिर से नीचे, फिर अगेन फिर नीचे, तो एक दो तीन, तीन बार प्राइस यहाँ से सपोर्ट ले रहा है। क्या होगा, सिंपल सी चीज़ें सोचिए क्या हो सकता है यहाँ पर। डेली टाइम फ्रेम पर याद है ना अभी जो हम लोगों ने किया, पीएनबी ने एक मदर कैंडल फॉर्म की, ऊपर जाना तो ये चला जाए, ये वापस रेंज के अंदर क्या करने आ रहा है, ये नीचे की तरफ आया और हम देख रहे हैं अपनी रीडिंग के अकॉर्डिंग कि प्राइस ने इसी जगह पर कई सारे सपोर्ट लिए हैं, क्योंकि लास्ट टाइम भी जब मार्केट नीचे की तरफ गिरी तो इसी सपोर्ट से नीचे की तरफ गिरी थी और आज भी उसी जगह पर हमको मिल रही है। क्लियर ना। अब हम आपको वॉल्यूम्स दिखाते हैं। देखिए वॉल्यूम्स ने अलग से हमें इसके अंदर बताया ब्रेकआउट्स हो रहे थे। 9:15 की जो कैंडल थी आप देखोगे कि प्रीवियस डे से ज़्यादा की वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको दिखेंगे यहाँ पर। अगर ब्रेकआउट है तो फिर से वही चीज़ कि कंफर्मेशन अगर दे रही मार्केट तो 9:15 के ऊपर है, ये निकल जाए। हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस ने यहाँ से ब्रेकआउट देखा, वापस से प्राइस आपका रेंज के अंदर आ गया। डेली टाइम फ्रेम पर हमने क्या देखा था कि वहाँ पर भी हाई वॉल्यूम के साथ में एक मदर कैंडल बनाई, मदर कैंडल को अप साइड की तरफ ब्रेक किया गया है। कैसे, ये इस तरह से और ये वाली कैंडल से हाई वॉल्यूम से रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ। यहाँ पर भी हाई वॉल्यूम की कैंडल का रेजिस्टेंस एक हाई वॉल्यूम ने ब्रेक किया। ये ट्रैप कर रहा है बाई साइड पर, लेकिन जो इसके price action ओवरऑल में समझ में आ रहा है कि सपोर्ट ब्रेक कर देता है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक करता है तो नीचे की तरफ चला जाएगा। ये देखते हुए हमने पीएनबी को ट्रेड किया और ये एनालिसिस सिर्फ पीएनबी में नहीं, आप किसी भी स्टॉक में उठा लो। सो ट्रेड डिस्कशन का सेशन हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं एंड अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। सबसे पहली बात तो समझने वाली ये है कि market are not as random as most people think. Market में ऐसा नहीं होता है कि कहीं से भी कुछ भी हो जाए, जिधर मर्जी उधर मार्केट मूव हो जाए, या विदाउट एनी रीज़न कि मार्केट आपकी अप साइड चली गई, डाउन साइड की तरफ चली गई एंड मार्केट क्लोजिंग के बाद में फिर हम लोग ऐसी बातें करें कि यहाँ तो कुछ भी हो जाता है।
कुछ भी टेक्निकली नहीं चलता या इंडिकेटर के इंडिकेटर पर तो वैसे भी बिलीव नहीं है अपना। इंडिकेटर्स एक तरह के वो लैगिंग है, वो लैग करते हैं, तो इंडिकेटर्स को भी हम लोग साइड में रख रख देते हैं। सिर्फ अगर मार्केट मार्केट की बात करें तो यहाँ पर कुछ भी रैंडम नहीं हो जाता। एक बात अपने मन में ये बैठा लीजिए कि मार्केट में अगर कुछ भी हो रहा है तो उसके पीछे का कोई ना कोई रीज़न है। अगर हमें वो रीज़न समझ में आ गया, हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें फिर आपको समझ में आने लगेंगी कि अगर मार्केट गिर रही है, भले ही शुरुआती फेज़ में भी आपको ज़्यादा दिन काम करते हुए नहीं हुआ मार्केट में, थोड़ा ही बहुत समय, ये ये सारे डाउट्स तभी उठते हैं। शुरुआती फेज़ में आए हो और जब मार्केट क्लोज हो जाती है तब आप सोचते हो कि ये हो गया, ऐसे हो गया, ऐसा क्यों हो गया। तो शुरुआत में मे भी चांस है कि आपको ऐसे कन्फ्यूजन्स रहें। तो ये बात अपने जहन में बैठा लीजिए कि यहाँ पर कुछ भी हो रहा है तो उसके पीछे एक रीज़न है। हमारा काम है उस रीज़न तक पहुँचना। अभी हमने बोला ना हंड्रेड परसेंट ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन ऐसा पॉसिबल है। अगर हम लोग दस बार प्रिडिक्शन लगा रहे हैं और वो छः या सात बार भी सही हो रहा है, तीन बार मान लीजिए हम लोग गलत हो जा रहे हैं, तो ओवरऑल आप प्रॉफिट में ही रहोगे। अपना तो मैनेजमेंट ऐसा है कि जिस तरह से जिस आर आर रेशियो के साथ हम लोग काम कर रहे हैं, वन इस टू थ्री या वन इस टू फोर में आप अगर चार ट्रेड भी प्रॉफिट में निकाल दे रहे हो ना, जिसमें आपके टारगेट सेट हो रहे हैं, और छः ट्रेड में आप स्टॉप लॉस सेट कर रहे हो, तो भी लास्ट में आप प्रॉफिट में ही निकलोगे। ये सारी चीज़ें आगे की तरफ। शुरुआत में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर रैंडमली कुछ नहीं हो रहा है, सबके पीछे एक भी अगर कैंडल फॉर्म हो रही है तो उसके पीछे अगर रीज़न है। दूसरी चीज़ है market reflect humans greed and fear. वो हमारे ग्रीड एंड फियर को रिफ्लेक्ट कर रही है। इमोशंस, चार्ट के ऊपर इमोशंस दिख रहे हैं। प्राइस आपका अप मूव हो रहा है, डाउन मूव हो रहा है। यहाँ पर जैसे प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, मे भी हो सकता है कि यहाँ पर कुछ लोग बाई कर लें, यहाँ पर कुछ लोग बाई कर लें, यहाँ पर कुछ लोग बाई कर लें, और जैसे ही प्राइस ने आपका प्रीवियस सपोर्ट ब्रेक किया, यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आ जाए, यहाँ से फिर से मार्केट नीचे की तरफ आ जाए, तो इस केस में प्राइस आपका अप एंड डाउन तो हो रहा है।
प्राइस आपका नीचे।
यहाँ पर बहुत सारे लोगों के स्टॉप लॉसेस हिट हो रहे हैं, कुछ को प्रॉफिट्स मिल रहे हैं, कुछ को नहीं मिल रहे हैं। एक तरह से यहाँ पर मेरा एक पूरा ग्रीड एंड फियर, कैंडल्स के अंदर ग्रीड एंड फियर शो होता है। हमारा काम ये होता है इन इमोशंस को पकड़ना, कैंडल्स की बॉडी, जो बॉडी फॉर्म हो रही है ना, उन बॉडी को पकड़ना। ये सब कुछ प्राइस एक्शंस के बहुत शुरुआती फेजेस की चीज़ें होती हैं जब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अदरवाइज़ होता क्या है कि हम लोग किसी के कहने पर या देखा देखी हमने पढ़ना तो स्टार्ट कर दिया, बट एक्चुअली नहीं पता है कि प्राइस एक्शंस है क्या। हमें इतना मालूम है कि अच्छा विदाउट इंडिकेटर आप प्राइस को पढ़ रहे हो तो वो प्राइस एक्शन हो जा रहा है। प्राइस एक्शंस को समझने से पहले इन सारी चीज़ों को समझना होगा, अदरवाइज़ आप थोड़े दिन as a practitioner price action को समझ रहे हो, बट उसके बाद में फिर आपके मन में डाउट्स उठने लगे कि क्या जो हम कर रहे हैं वो सही है, क्या ये सही रास्ता है करने का। क्योंकि प्राइस एक्शन की रीडिंग है, इसके बाद में जब हम लोग उसके अंदर वी एस ए हो गया या फिर वॉल्यूम्स की रीडिंग को मर्ज कर देते हैं तो प्राइस एक्शन अल्ट्रा स्ट्रांग बन जाता है।
स्टॉप लॉसेस बेशक हिट होंगे, लेकिन फिर यहाँ पर जब आरआर निकलता है अपना, तो वो सारे स्टॉप लॉसेस आपके रिकवर करके लास्ट में आपको प्रॉफिट में ही ला करके छोड़ देता है। रिफ्लेक्शन है ये जो कैंडल्स फॉर्म हो रही है, एक तरह का ग्रीड एंड फियर्स के रिफ्लेक्शन है, इनको पकड़ो, समझ में आने लगेगा कि एक्चुअली मार्केट में हो क्या रहा है। लेकिन ये सब होता पता है कब है, जब हम लोग शुरुआत में बिना किसी डर के, डर इन द सेंस कि प्रॉफिट हो या लॉस हो, हमें उससे मतलब नहीं, बट मेजोरिटी क्या कर रही है कि यहाँ पर बातें सबके पास अच्छी अच्छी होती हैं कि वो पढ़ने आया है, वो सीखने आया है, वो एक्सपीरियंस लेने के लिए आया है, वो पैसा बाद में कमा लेगा, बट अनकॉन्शियसली उसको मार्केट से क्विक मनी चाहिए, उसको कम अमाउंट में ज़्यादा पैसा चाहिए, कम समय में ज़्यादा पैसा चाहिए। ये दो लाइन, कम अमाउंट में ज़्यादा पैसा बनाना है, कम समय में ज़्यादा पैसा बनाना है। अगर ये दो लाइंस आपके मन में कहीं ना कहीं बैठी हुई है ना, आप मार्केट से निकाल तो एक पैसा नहीं पाओगे, ये याद रख लेना। और मार्केट आपको वहाँ से निकाल देगी जहाँ पर आप बैठ करके काम कर रहे हो। वो चेयर आपके नीचे से कब खिसक जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा, और दोबारा कभी फिर आप सिस्टम के आगे बैठ नहीं पाओगे। ये हालत मार्केट कर देती है। तो एक ईमानदार प्रैक्टिशनर की तरह मार्केट में जब तक काम करोगे, टिके रहोगे, और फिर वहाँ से फिर आपका अपग्रेड होगी, धीरे धीरे करके अपग्रेड होते चले जाओगे। इसके लिए ज़रूरी होता है कि मार्केट को सीखना शुरू कहाँ से करें, क्या करें। आते ही ऑप्शंस में नहीं लग जाना होता है। पहले स्टॉक्स की प्रैक्टिस करो, कुछ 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 क्वांटिटी लेकर के। यहाँ पर पेपर ट्रेडिंग या फिर, अ, ब-, ब-, रैंडम ट्रेड्स नहीं डालने होते। हम लोग भले ही कम क्वांटिटी के साथ में काम करें, बट इक्विटी से स्टार्ट करो। इसके बाद में फिर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। वो बहुत बड़ा हुआ, आज ये सारी चीज़ें हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट आता है understanding price action rules will give you advantage over other traders. Other traders की कैटेगरी कौन सी है जो कि प्राइस एक्शंस को नहीं समझ पा रहे हैं, वो अपने ग्रीड एंड फियर्स में काम कर रहे हैं, बट एक्चुअली आपने ग्रीड एंड फियर्स को समझा, उसको सीखा, आपने प्राइस एक्शन को सीखा, आपने वॉल्यूम्स को सीखा। वहीं दूसरी तरफ लाइन क्रॉस कर दो तो ऐसे ट्रेडर आ रहे हैं जो कि क्विक मनी लेने के लिए आए हैं, कम अमाउंट में ज़्यादा पैसा लेने के लिए आ रहे हैं। ऐसे लोगों के ऊपर रूल करने का आपको मौका मिलता है, क्योंकि आप एज अ प्रैक्टिशनर काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस द सेंस कि एक सही रास्ते पर आप कॉन्टीन्यूसली बढ़ रहे हो। चेंज नहीं कर देना बंदर की तरह इधर से उधर, उधर से इधर, फिर आज ये अच्छा लग गया कल वो नहीं। आपने एक अपना सिस्टम बनाया और उस एक सिस्टम को आपने फॉलो किया, फॉलो किया, फॉलो किया, फॉलो किया। आप ऐसी लाइन में जाकर के खड़े हो जाओगे ना जहाँ पर दूसरों को पहुँचने में हो सकता है दस साल लग जाएं। वो जो कि कुछ भी कर रहे हैं, किसी के भी कहने से बस मन में हुआ और उन्होंने कर दिया, मन में एक लालच उठा और उन्होंने ट्रेड मार दिया। सिस्टम्स समझ नहीं आ रहा है या फिर जिस भी सिस्टम के अकॉर्डिंग वो काम करें एंट्री बन नहीं रही, क्योंकि वो बैठ नहीं पा रहे हैं, उन्हें हरा या लाल रंग पसंद है, कुछ भी हो बस चलता रहे। ऐसे लोगों के ऊपर रूल करने का आपको मौका मिलेगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप देख करके अभी इनसे आगे की तरफ निकल के आगे हो। Majority of retail traders are unaware of how price actually move on the chart.
समझ रहे हैं ना? Majority of retail traders are unaware of how price actually moves on the chart. उनको नहीं समझ में आ रहा है कि क्यों ये ऊपर की तरफ जा रहा है, बस वो देख रहे हैं कि वो हाँ ग्रीन कैंडल बन रही है बाई कर दो, रेड कैंडल बन रही शॉर्ट कर दो। लेकिन दूसरी तरफ आप हो, आपको क्या समझ में आ रहा है as a price action trader कि हम लोग सपोर्ट और रेजिस्टेंस के थ्रू काम कर रहे हैं, हम लोग मिटिगेशंस को समझ रहे हैं, हम लोग CHoCH and break of structures को समझ रहे हैं, हम लोग डिमांड एंड सप्लाई को समझ रहे हैं। ये सारी चीज़ें हमें समझ में आ रही हैं। फिर हम क्या करते हैं ना, एक सपोर्ट निकाल लेते हैं, एक रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल हमने इतनी सारी चीज़ें कर ली, अब प्राइस सपोर्ट पर आया, हमें पता है ना कि अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो ये यहीं से जाएगा, अब अगर इसको नीचे की तरफ जाना तो वो यहीं से जाएगा। हमारे पास क्या बन गया ना, एक point of action, point of action like ये एक लाइन बन गई मेरे पास। अब ये हमें पता है कि ये जो पॉइंट ऑफ एक्शन है ना, प्राइस के अंदर मूव जो भी होंगे यहाँ से बड़े मूव होंगे। अगर उसका हाई लगना है, बॉटम लगना है, तो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं कि यहीं से इसका जो हाई है या बॉटम है वो यहीं से लगेगा। बट दूसरी तरफ एक ऐसा Trader बैठा है जिसको कुछ नहीं पता है, लिखा है ना majority of retail traders are unaware. वो ट्रेडर्स जो अनअवेयर हैं कि ये सब क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, बस चलो पैसा बनाते हैं ना, करोड़पति बन जाएंगे। तो वो जो Trader होता है ना, वो यहाँ से भी ट्रेड लेगा, वो यहाँ से भी ट्रेड लेगा। जैसे ही प्राइस में शॉर्ट मारेगा, प्राइस नीचे गिरेगा और ऊपर की तरफ जाकर के वो स्टॉप लॉस ले लेगा। पाँच रुपये का प्रॉफिट दिखाने के बाद में दस रुपये का वो लॉस दे करके आएगा मार्केट के अंदर। और दूसरी तरफ आप हो, आपको अपनी जगह पता है, आपको कहाँ से काम करना है, कहाँ से एग्जीक्यूशंस करना है, एक्चुअली एक्शंस कहाँ से लेने हैं, ये आपको पता है। समझ में आ रही है ना ये सारी चीज़ें? बहुत कॉमन, बहुत छोटे, बहुत नर्सरी केजी टाइप के प्राइस एक्शन में जब आप आओगे ना तो ये नर्सरी केजी टाइप की सारी चीज़ें हैं। बट गौर करोगे जब आप खुद को तो देखोगे कि ये बुनियादी चीज़ें कहीं ना कहीं मिसिंग हैं। इसके बारे में आपको डिस्कस करता हुआ दिखेगा ही नहीं, क्यों ही करे वो डिस्कशन, शो ऑफ करना। आप देख लो कि ये जो अपना छोटा सा चैनल, बहुत छोटी सी कम्युनिटी है, ये छोटी कम्युनिटी क्यों है? क्योंकि एक्चुअली लोगों को ये सब पसंद नहीं है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता। घूम फिर के जब मार्केट जब आपको मार पीट के बराबर कर देगी ना तो आओगे यहीं पर, क्योंकि फिर आपको वो लाखों करोड़ों के जो प्रॉफिट हैं और वो जो वो जो हेलीकॉप्टर में उठ रहे हैं, वो जो दुबई घूम रहे हैं लोग और इधर उधर की अपना मतलब ट्रेडिंग छोड़ करके वो बाकी सब कुछ कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई छोड़ करके वो बाकी सारे काम कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि लोग बेवकूफ़ हैं। उन्हें अगर हम इस तरह से पढ़ाने के लिए बैठाएंगे तो वो पढ़ेंगे नहीं, उन्हें दिखाओ कि क्या होता है। तो जब ये सारी चीज़ें आप देख लोगे, समझ लोगे ना, दुनियादारी हो जाएगी, लॉस कर लोगे, बिल्कुल आखिरी में हार थक जाओगे, तो आओगे लौट करके यहीं। तो बहुत सारे लोग क्या होते हैं ना कि वहाँ से हार गए और निकल गए मार्केट में। अभी भी जो रुका हुआ है अपने यहाँ पर, आप एक तरह से देखो क्लास का ये हमारा अपना एक्सपीरियंस है कि हमारे पास ज़्यादातर एक्सपीरियंस आदमी आता है।
वो मेरे पास नया आदमी कभी नहीं आता है। बहुत कम ऐसा हुआ है कि वहाँ पर मेरे पास नया कोई हो, नया कोई नहीं होता। जितने भी हैं सभी चार साल, पाँच साल, तीन साल, आठ साल, नौ साल के एक्सपीरियंस्ड लोग हैं, मतलब हमसे भी एज में बड़े बड़े लोग हैं। तो क्या ऐसी गलती रही, क्या मिस्टेक रही? अगर पाँच साल से ऑलरेडी वो प्रैक्टिशनर हैं तो फिर क्लास में क्या कर रहे हैं? टेक्निकली वो पाँच साल से प्रैक्टिशनर है, बट उसने पाँच साल में किया क्या? उसने इधर भी काम किया, उधर भी काम किया, ये भी पकड़ लिया, उसने फॉरेक्स भी ट्रेड कर लिया, उसने क्रिप्टो भी ट्रेड कर लिया, उसने इक्विटी भी ट्रेड कर ली, फ्यूचर ऑप्शंस, एम सिक्स, सब कुछ उसने ट्रेड कर लिया, लेकिन ट्रेड किया कैसे ये भी नहीं पता। तो बस वही हवा हवाई चीज़ों से उसने सारी चीज़ें पकड़ ली, उसी से ट्रेड किया। समझ में आ जा रही तो कुछ चलता ही नहीं। फिर अपने अंदर ही अंदर एक मेंटेलिटी उसकी बन के कि market is not for me, बैठ गया। थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिएगा। जैसे कि trend line rules, trend line के रूल्स क्या होते हैं? एक तो बेसिक ट्रेंड लाइन है, सभी लोग जानते होंगे कि आप एक चैनल क्रिएट कर दो, लाइक एक आपका रेजिस्टेंस हो जाएगा, एक डाउन लाइन हो जाएगी। प्राइस जैसे जैसे इसमें इसमें आपका मूव करेगा वो आपका ट्रेंड लाइन बन जाएगी। यहाँ से आ जाएगा, आप ट्रेंड में अगर कोई स्टॉक है तो आप सिर्फ बाई करोगे, जैसे प्राइस नीचे आएगा आप बाई करोगे, फिर नीचे आएगा फिर बाई करोगे, फिर नीचे आएगा फिर बाई करोगे। अगर डाउन ट्रेंड की लाइन से तो हाई से जैसे प्राइस आपका टकराएगा, मान लीजिए नीचे की तरफ गिर रहा है, तो यहाँ से फिर आप शॉर्ट शॉर्ट शॉर्ट, तो जब जब प्राइस आपका इस ऊपर वाली लाइन से टकराता है तो फिर हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। एक तो ये तरीका हो गया, बेसिक है, कॉमन है, सबको आता है। बट आप जब थोड़ा सा एक स्टेप और आगे बढ़ते हो तो यहाँ होता क्या है ना, trend line break, new extreme formed. इसमें क्या होता है कि प्राइस आपका एक higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Okay, यहाँ पर प्राइस ने क्या कर दिया, ब्रेकआउट। ठीक है, ब्रेकआउट करने के बाद में हम लोग क्या देखते हैं कि इस जगह से हम लोगों को शॉर्ट सेलिंग कर देनी है, बट प्राइस नीचे की तरफ आएगा। फर्स्ट केस में ऐसा ज़्यादातर देखा गया है कि प्राइस आपका अगेन अप साइड की तरफ जाएगा और जो आपका प्रीवियस हाई होता है, प्रीवियस हाई, इस हाई को ये ब्रेक करता है। New extreme formed, trend line break, trend line break, new extreme form होते हैं यहाँ पर, यानी कि प्रीवियस हाई को मार्केट ब्रेक करती है एंड वापस से ये नीचे की तरफ आया। After new extreme is formed, correction phase, major trend reversal. जब इसने एक नया एक्सट्रीम हाई लगा दिया ना, एक नया हाई लगा दिया, तो इसके बाद से क्या होता है कि मार्केट या तो करेक्शन के फेज़ में चली जाती है या फिर इसके अंदर कोई एक मेजर ट्रेंड रिवर्सल होता है कि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ गिर रही है। Higher high, higher low, lows protected है यहाँ से, वापस से प्राइस ने एक प्रीवियस हाई ब्रेक किया, लो प्रोटेक्ट कर लिया यहाँ से, है ना, प्राइस आपका नीचे की तरफ आ रहा है। बट जैसे ही ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, हम लोग क्या करते हैं ना, शॉर्ट। अक्सर आपने देखा होगा कि ट्रेंड लाइन्स फेल हो जाती हैं। यहाँ पर जैसे ही प्राइस आपका निकला ना, जैसे ऊपर की तरफ निकला, लाइक यहाँ सबसे पहले तो ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद में प्राइस नीचे की तरफ आया एंड इसके बाद इसने एक नया हाई लगा दिया। इस जगह पर एक नया हाई लगा और प्रीवियस हाई को उसने ब्रेक कर दिया। जो फर्स्ट टू रूल्स हैं अपने, trend line break, new extreme formed, trend line break, trend line break, new extreme formed.
After that correction phase या फिर मेजर ट्रेंड रिवर्सल, ब्रेक, एक नया एक्सट्रीम हाई लगा। अब यहाँ से आप फिर काम करो, आपको ऐसे एक नहीं सैकड़ों चार्ट्स दिखाई पड़ेंगे एंड हो सकता है अब से आप ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा और अच्छी तरह से समझ पाओ। यहाँ पर देखिए मार्केट ने क्या किया, एक लो, इसके बाद में हाई, फिर प्राइस अपनी ये जो ट्रेंड लाइन है इसको फॉलो करता हुआ ये अप साइड की तरफ चला गया। यहाँ पर देखिए सपोर्ट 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 सपोर्ट, यहाँ से इसको रेजिस्टेंस मिला, प्राइस नीचे आया। अगेन देखिए इस जगह पर इसने ब्रेकआउट, अब इस ब्रेकआउट के बाद में हुआ क्या, क्योंकि प्राइस ने हमारी इस स्विंग को ब्रेक एंड स्विंग के साथ साथ इसने मेरे सपोर्ट को भी ब्रेक किया। ब्रेक कर देने के बाद में देखिए एक स्विंग ब्रेक हो गया। अब यहाँ पर एक एक्सट्रीम हाई लगता है। ब्रेकआउट करने के पहले प्राइस ने जो हाई लगाया था, ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने से पहले मार्केट ने जो हाई लगाया, ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस ने इस हाई को ब्रेक किया। ब्रेकआउट करने के बाद देखिए इसके अंदर एक मूव आया और तब से प्राइस नीचे। ज़्यादातर बार क्या होगा, क्योंकि जो लिक्विडिटी ग्रैब्स होंगी वो यहाँ पर होंगी, मेजॉरिटी ऑफ ट्रेडर ऐसा ही तो होगा। ब्रेक हुआ, उसने शॉर्ट मार दिया। अब यहाँ पर जो बड़ा आदमी बैठा है, बड़ा इन द सेंस कि जो एक्सपीरियंस होल्डर है और जो एक्चुअली में फंड्स भी लेकर के बैठा है, हम लोगों की सीधे सीधे जो लड़ाई होती है वो बैंक्स के साथ होती है। बैंक्स इन द सेंस कि जो बहुत मोटा पैसा लेकर के बैठा हुआ है और वो ट्रेड कर रहा है, तो हम लोग बस यूं ही नहीं कर सकते, क्योंकि वो हमसे ही तो पैसा लेने के लिए बैठा है ना। उसके पीछे पीछे चलो। और ये टेक्निक्स हम आपको बता रहे हैं ना, ये टेक्निक्स आपको इन सारी चीज़ों से बचा ले जाएंगे। एक एग्जांपल हम लोग इसके अंदर और देखेंगे, जैसे कि ये हाई लगा, again high, again low, high और फिर ये लो। क्या हुआ, मेरा ये वाला जो सपोर्ट है एंड ये जो ट्रेंड लाइन है ये हो गई ब्रेक। ब्रेकआउट के बाद में अब हमें वेट करना होगा, जब प्राइस ने हमारी ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया है तो इसने हाई कहाँ पर लगाया था और इसका एक्सट्रीम ब्रेक होने का हम वेट करेंगे और एक नया एक्सट्रीम लगने का वेट करते हैं। वापस से जब प्राइस हमारा प्रीवियस रेंज के अंदर री एंटर करता है, ये एक ट्रेड एग्जीक्यूशन का साइन होता है कि मे बी चांस है प्राइस को अगर ऊपर जाना था तो वो निकल जाता, वापस से ये मेरी रेंज में आ गया और इस ट्रेंड लाइन को इसने अगेन ब्रेक कर दिया। कई सारे सपोर्ट होते हैं एक्चुअली, जैसे जैसे ये सपोर्ट नीचे की तरफ टूटते चले जाते हैं, यहाँ पर आप या तो सपोर्ट समझ लो या तो फिर स्टॉप लॉसेस समझ लो। कई तरह की चीज़ें एक साथ वर्क करती हैं, जैसे ग्रीड एंड फियर का एग्जाम्पल भी हमने आपको दिया था। यहाँ पर जैसे ही ब्रेकआउट होगा आप सेल कर दोगे, नीचे से कुछ लोग यहाँ से बाई करना शुरू कर। यहाँ पर देखिए आपको एक मदर कैंडल मिली, इसका ब्रेकआउट यहाँ से प्राइस आपका सीधे ऊपर की तरफ चला गया। वापस से देखिए जब ये अप साइड की तरफ जा रहा था तो ये कितने रेजिस्टेंस ब्रेक करते हुए जा रहा था। एक तो इसने हमारी इस ट्रेंड लाइन को अप साइड की तरफ ब्रेक किया, ये वाला रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ, अगेन प्राइस ने हमारा रीटेस्ट किया अप साइड की तरफ। इतने सारे रेजिस्टेंस, अ, ब्रेक करते हुए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया था। अब ये अगर नीचे उतर रहा है ना तो यहीं पर इसको स्टॉप लॉसेस मिलेंगे और ये जो प्रीवियस सपोर्ट होता है ये सबसे स्ट्रॉन्ग होता है। अगर ये गया तो प्राइस आपका कम से कम दो से डेढ़ दो परसेंट का मूवमेंट इंट्राडे के सेशन में आपको मिल जाएगा।
ये इतना स्ट्रांग होता है। आई होप कि समझ में आओगे सारी चीज़ें जो भी ये कोई बहुत हार्ड चीज़ें नहीं है, सिंपल सी हैं, जस्ट पॉइंट ऑफ व्यू का फ़र्क पड़ेगा। वही ट्रेंड लाइन है, वही सही लाइंस रहेंगी। ट्रेंड लाइन की दिक्कत एक ये होती है कि कई बार बनेगी फेल होंगी, कई बार बनेगी फेल होंगी। इस तरह से एक, एक बार जो हम लोग ट्रेंड लाइन डाल देते हैं ना, फिर वो चार्ट्स पर हिलती नहीं। बेसिकली ट्रेंड लाइन का यूज़ बहुत कम, ज़रूरत ही नहीं पड़ती। हॉरिजॉन्टल लाइन्स इतना अच्छा काम होता है कि ट्रेंड लाइन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर ट्रेंड लाइन का यूज़ अगर हमें करना होगा तो इसके अंदर वॉल्यूम्स को हम लोग इनबिल्ट करते हैं। वॉल्यूम्स मेरी ट्रेंड लाइन को फिक्स कर देती है, फिर आपकी जो ट्रेंड लाइन है वो हिलती नहीं है उस जगह से। बहुत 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 रेयर ऐसा होता है कि ट्रेंड लाइन फिर मार्केट आपकी गलत कर दे और उसके अकॉर्डिंग ही काम होगा। लेकिन प्रॉपर एक, एक समझ होनी चाहिए वॉल्यूम्स को कैसे हम लोग इंक्लूड करते हैं एंड हमारी ट्रेंड लाइन का वज़न कितना है। ये सारी चीज़ें, वज़न इन द सेंस कि कितनी बार प्राइस आपका कितनी बार आपके लेवल पर आया है, यहाँ पर वॉल्यूम्स कैसे इंक्रीज़ हो रही हैं, वॉल्यूम्स कैसे कम हो रही हैं। तो वॉल्यूम्स की कॉम्बिनेशंस के साथ में ये पता चलता है कि सपोर्ट पर सपोर्ट के कंफर्मेशंस एक्चुअली हैं भी या नहीं, या रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस एक्चुअली हैं भी या नहीं, ब्रेकआउट्स किस तरह के हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें समझनी होती हैं। फिलहाल अभी इन सारे कॉन्सेप्ट्स को यहीं पर छोड़ करके आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब हम लोग देखेंगे high probability setup rules. Only focus on high probability setup when taking trades. ऐसे ट्रेड्स के अंदर एंट्री मत करो, बहुत ध्यान से सुनना इस चीज़ को। ऐसे ट्रेड्स के अंदर एंट्री मत करो जिस पर कि आपका दो तरह का पॉइंट ऑफ व्यू बन रहा है। आपको एक बार में ही देखने से ये लग रहा है कि प्राइस आपका अप जाएगा या फिर डाउन जाएगा। ऐसा होता है, कॉमन है, बहुत बार मेरे साथ हुआ, कॉमन चीज़ है, सबके साथ ऐसा होता है। एक ही समय में आप स्टॉक देखो तो आपका दो साइड का व्यू बने कि इसमें बाई भी हो सकता है, सेल भी हो सकता है। जैसे ही स्टॉक को देखो ना, इस स्टॉक को तुरंत स्किप कर दो, क्योंकि इसके अलावा और कोई दूसरा रास्ता है नहीं। आप कंफ्यूज हो जाओगे। आप बाई करोगे, प्राइस जैसे ही आपके अपोजिट डायरेक्शन में चलने लगेगा, आपको लगेगा कि मैंने गलत, गलत डिसीजन ले लिया, अब क्या करें, निकल जाते हैं। जैसे आप निकलोगे प्राइस फिर से ऊपर की तरफ जाने लगेगा, आपको लगेगा कि नहीं मेरा डिसीजन सही था, फिर से आप एंट्री कर लोगे, अगेन प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाएगा, लेकिन फिर से जैसे निकले नीचे की तरफ जाने लगेगा, आपको लगेगा कि हमने पहले निकल के अच्छा किया था क्योंकि थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिल गया था, अभी जो प्रॉफिट मिल रहा था वो भी मेरा माइनस हो सकता है शायद, चलो फिर से निकल जाते हैं। फिर से आपने एग्जिट मार दी और जब एग्जिट मारी तो प्राइस आपके सीधे नीचे की तरफ गिर गया। आपको लगा कि हाँ मैंने निकल के अच्छा किया, और अभी जो हम बाई साइड के ट्रेड में निकलने से पहले हम ये सोच रहे थे कि इसको नीचे जाना चाहिए, अब क्योंकि नीचे जाने लगा है तो शायद ये सही है। जैसे ही प्राइस ने आपके लेवल के नीचे मूवमेंट्स दिखाए, आपने उसको शॉर्ट कर दिया, बट शॉर्ट करने के बाद में फिर से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाने लगा। आपको क्या लगेगा कि मैंने दो ट्रेड लिए थे बाई के, दोनों ही ट्रेड सही थे, चलो ठीक है वापस से प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगा, हम फिर से बाई कर लेंगे। आप ऐसे ही buy sell buy sell buy sell का गेम खेलते रहोगे, मार्केट आपको खिलाती रहेगी। लास्ट में क्या होगा ना कि दो सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार का आप लॉस लेकर के निकलोगे, बट लॉस तो दो हज़ार का है, लेकिन जो ब्रोकरेज आप दे करके आओगे कम से कम चार से पाँच हज़ार की ब्रोकरेज दे करके आओगे।
इससे अच्छा होता है कि focus on high probability setup when taking trades, सिर्फ हाई प्रोबेबिलिटी के सेटअप। तो एक छोटी सी ट्रिक है ये कि वो स्टॉक जिसमें कि आपको कॉन्फिडेंस आए, स्टॉक को देखने से लगे कि ये बाई तो बाई, सेल तो सेल। जब हम ये बोलते हैं आपको कि पर्टिकुलर किसी स्टॉक में कल के दिन ग्रीन कैंडल बनेगी, इसका मतलब ये कि फिर हम लोग सेलिंग करेंगे नहीं। लेकिन इसका मतलब ये भी होता है कि ऐसा नहीं है उसमें सेलिंग नहीं होगी, हो सकती है, अगर होगी तो मेरे लायक नहीं है, हम नहीं करेंगे ट्रेड। ये तो कोई लॉजिक नहीं बनता कि यार इसने दिया था सेल के लिए, अब ये बाई हो गया। ये अलग बात है कि आपको पहले बाइंग के कंफर्मेशन दे, वापस से नीचे गिर जाए, तो इस केस में फिर स्टॉप लॉस हो जाएगा और सिर्फ इसी ही केस में एसएल जाएगा, अदरवाइज फिर आपका एसएल जाएगा नहीं। Second entries at key entry point with the trend, trend के साथ में ही फर्स्ट एंट्री ली, स्टॉप लॉस हिट हो गया, निकल जाइए। रूल तो यही बोल रहा है। इसके बाद में भी अगर आपको सेकेंड एंट्री लेनी तो हम लोग कैसे करते हैं, लाइक कि कोई स्टॉक आपका अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है, या फिर आज के लिए हम उसको बाई के लिए देख रहे हैं फिर सेल के लिए देख रहे हैं। पहली, अब जस्ट इमेजिन कि हमें करना है बाई, क्योंकि पर्टिकुलर एक स्टॉक आपका अप ट्रेंड में है। आपने एक एंट्री तो बिल्कुल इस जगह पर ली और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया, बाद में आकर के नीचे की तरफ इसने आपका स्टॉप लॉस हिट कर दिया, ठीक है। अब जब हम सेकेंड एंट्री लेंगे तो second entry at key point, ये याद रखिएगा, जो आपका की पॉइंट होगा ना, आप उसी जगह से अपनी सेकेंड एंट्री लोगे विद द ट्रेंड। क्या नहीं करना है इसमें कि आप कहीं से भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर दोगे। मन हुआ यहाँ से आपने ट्रेड कर दिया, आपको पता है कि जो की पॉइंट है वो ये वाला है, बट आपने एंट्री फिर भी जानबूझ के यहाँ पर ले ली क्योंकि बस आपका मन। Second entry at key point, key point पर ही एंट्री लेनी है। दूसरी चीज़ आपने किया था भाई, प्राइस आपका नीचे चला गया, इसने आपको स्टॉप लॉस सेट कर दिया, तो ये नहीं करना है कि फिर आप शॉर्ट सेल का ट्रेड ले लो, मत कीजिए। करोगे आप अपने डायरेक्शन में ही ट्रेड्स और अपने जो की पॉइंट्स है ना, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, इसी जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। साइकोलॉजी का सारा गेम है। इसके बाद में नेक्स्ट है आपका failed second entries against the trend, simple सी चीज़ है। इसके बाद में आता है आपका फील्ड ब्रेकआउट। अब ये फील्ड ब्रेकआउट क्या होता है, देखिए ये समझने वाली बात है क्योंकि इस, इस पर कई सारे ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए जाते हैं। यहाँ से प्राइस में एक सपोर्ट कंसीडर किया और ये सपोर्ट नीचे की तरफ ब्रेक हो गया। जैसे ये ब्रेक हुआ ना, हम लोग यहाँ से अगेंस्ट द ट्रेंड ट्रेड लेते हैं, against the trend in the sense failed breakout. Price ने सपोर्ट को नीचे की तरफ तोड़ा, ब्रेकआउट करने के बाद में री एंटर कर जाता है प्राइस आपकी प्रीवियस रेंज के अंदर, और इस रेंज के अंदर आपको मिलते हैं आपके एंट्रीज के कंफर्मेशंस। ये होते हैं फील्ड ब्रेकआउट, हाई प्रोबेबिलिटी का सेटअप होता ही है।
इसके बाद में higher lows and lower highs confirmation setup, simple सी चीज़ है। देखिए यहाँ पर लिखा है हायर लो लोअर हाई, हम लोग इसको हायर हाई हायर लो बनाते हैं। ये देखिए higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low. Price आपका अप ट्रेंड में है। हम लोग क्या करते हैं कि जैसे ये बन गया मेरा हायर लो और ये बन गया मेरा हायर हाई। ये जो सेटअप होता है ना, ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग सेटअप होता है। ऑलरेडी हम कंसीडर कर रहे हैं कि यहाँ पर हमारा higher high higher low, higher high higher low लग रहा है। तो जैसे ही प्राइस आपका नया हायर लो लगाएगा, हम नेक्स्ट हायर हाई के लिए रेडी होते हैं। प्रीवियस स्विंग जैसे ही जाएगा, यहाँ से हम लोग एग्जिट कर देते हैं। की एंट्री पॉइंट्स क्या होते हैं? की एंट्री पॉइंट्स जो आपकी ट्रेंड लाइंस होती हैं, ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ये आपका की एंट्री पॉइंट होता है। कुछ कंफर्मेशन होते हैं जो ट्रेड लेने के लिए करते हैं। सेकंड को हम डिस्कस नहीं करेंगे। थर्ड होता है हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस का एरिया। support resistance सिंपल सी चीज़ है ना, ये आपका बन गया सपोर्ट, ये बन गया मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट। तो इन बिटवीन यहाँ कहीं पर एंट्री नहीं लेनी, इस एक जगह पर ले ली, यहाँ पर ले ली, ये ये सब नहीं, यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं होता है। एग्जीक्यूशन हमें करना होगा बिल्कुल इस जगह पर, यहाँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस, यही हमारा की पॉइंट होता है। छोटी छोटी और सिंपल सिंपल सी चीज़ें, बट अगर इन छोटे छोटे रूल्स को भी आप अपने ट्रेड्स में इंक्लूड कर दोगे तो आपके ट्रेड्स की क्वालिटी बेटर हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी। अब देखिए क्या है, entry only with proper signal bars. एक प्रॉपर सिग्नल से हम लोगों को एंट्री लेनी है। Single bar must confirm the direction and momentum. ये कुछ एंट्री लेने की बहुत बेसिक से कैंडल है। आप शुरुआती स्टेज में अगर हो तो इन कैंडल्स का यूज़ कर लो एंट्री लेने के लिए, बहुत सारे कन्फ्यूजन्स दूर हो जाएंगे। बाकी एंट्री लेने के तो बहुत सारे पैटर्न्स हैं। हम लोग मास्किंग कैंडल्स एंट्री लेते हैं, वॉल्यूम्स को ऐड करके हम लोग मदर कैंडल से ट्रेड एग्जीक्यूट करके एंट्री लेते हैं, वॉल्यूम्स को इंक्लूड करके। इसके अलावा डबल बुलिश हैं, डबल बेरिश हैं, सिंगल कैंडल फॉर्मेशंस हैं, बुलिश टॉप बेरिश टॉप, काफ़ी सारे पैटर्न्स हैं। उसमें से अपने कुछ फिक्स्ड पैटर्न हैं कि उनको देखते हुए हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कैंडल देखते नहीं, सिर्फ वॉल्यूम को देख करके एंट्री हो जाती है ना, वो सारी चीज़ें बात की आती हैं। मतलब धीरे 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 करके जब आप इंप्रूव करोगे तो वो सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी। शुरुआत कहाँ से करेंगे, डायरेक्ट वहाँ से शुरुआत नहीं हो जाएंगी। बहुत सारी चीज़ें डिस्कस होती है ना तो दो दो तीन तीन घंटे की क्लास हो जाती है। ये इतने सारे डिस्कशन है, सिर्फ एक ही कैंडल के ऊपर चल रहा है, बट एक कैंडल के ऊपर डिस्कशन करीब दो दो घंटे का होता है। ये एंड बिल्कुल शुरुआती लेवल पर हो तो इन सारी चीज़ों को देख लो। आपको बाई करना है, अब किस कॉन्टेक्स्ट में आकर के आप देख लो कि इस तरह की अगर कैंडल्स आपको दिख रही हैं, ये सारी कैंडल्स दिख रही हैं, आप बाई करो। ये क्या है ना, एक बुलिश कैंडल होती है, आप यहाँ से बाई करो, बिल्कुल सिंगल कैंडल, इसमें कुछ कुछ भी हम लोग ऐड नहीं कर रहे हैं। ये पिन बार बहुत काम की है। अगर रेजिस्टेंस या सपोर्ट पर आपको इस तरह की पिन बार दिख रही है, इसके अप साइड की तरफ मार्केट निकल रही है, आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, या अगर बार्गेनिंग करनी तो प्राइस को फिर नीचे की तरफ आने दो। और जैसे रिट्रेस करने के लिए इस कैंडल के बिल्कुल हाफ तक प्राइस मूव करे ना, यहाँ पर अपनी एंट्री ले लो, बिल्कुल लो पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो। या फिर अगर ब्रेकआउट फेल का वेट करना तो प्राइस नीचे की तरफ निकल रहा है, निकल जाने के बाद में अगेन जब प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाने लग जाए, वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन लेकर के ट्रेड कर दो। इतनी प्यारी, इतनी प्रॉपर एंट्री मिलती है जिसका कोई जवाब नहीं।
बहुत अच्छी एंट्री मिलेगी आपको, लेकिन इसका वेट करो, ऐसा थोड़ी नहीं कि बस मन किया ट्रेड मार दिया। इसके बाद में फिर शॉर्ट एंट्रीज, सेम मेथड्स हमारे शॉर्ट एंट्रीज के लगते हैं। जैसे ही लो के नीचे आपकी मार्केट निकल रही है आप ट्रेड मारो, लो के नीचे निकल रही है आप ट्रेड मारो। आपको बार्गेनिंग करनी है या फिर कंफर्मेशन का वेट करना है तो फिर प्राइस को रिट्रेस होने दो, वहाँ पर आप ट्रेड मारो। देखो सपोर्ट्स पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, रेजिस्टेंस पर वॉल्यूम्स इंक्रीज, इंक्रीज हो रही हैं, बायर्स ऑन बायर्स हैं, सेलर्स ऑन सेलर्स हैं। ये सारी चीज़ें देख करके आप ट्रेड मारो, आप, आपके ट्रेड बहुत बहुत प्यारे ट्रेड्स होंगे। आई होप ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी, जितने एग्जाम्पल्स हमने दिए उन एग्जाम्पल से भी कुछ ना कुछ क्लियर हुआ होगा। सो थैंक्स, सो थैंक्स एंड सबसे बड़ी बात देखिए, ये तो सारी चीज़ें टेक्निकल हैं। इसके बाद में फिर हमारा मनी मैनेजमेंट आता है, आफ्टर दैट रिस्क मैनेजमेंट आता है, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशंस आते हैं, सिलेक्शंस के प्रोसेस आते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं। ये बहुत बेसिक सी चीज़ थी और जितने भी हमने रूल्स बताए हैं ना, इन रूल्स को याद रखना। पांच रूल की हमने बात की थी, कितने सारे रूल्स हमने आपको बताए। इन रूल्स को फोकस के साथ प्रैक्टिस कर डालो, बस सिर्फ प्रैक्टिस कर डालो उनकी, और एक वे पकड़ो, एक कोई एक सेगमेंट ऐसा पकड़ो कि जिसके ऊपर आपको मास्टर करना है, प्रैक्टिस करनी है।